सड़क व पुल पर बोलने के लिए मौका दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं राजस्थान के लोकप्रिय मुख्यमंत्री अशोक जी गहलोत साहब का बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहूँगा कि उन्होंने राजस्थान की जनता की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए जिस प्रकार से 2021-22 का बजट सड़कों पर 15,000 से ऊपर, 15,000 करोड़ से ऊपर खर्च करने का जो लक्ष्य रखा, हमारे लोकप्रिय मुख्यमंत्री जी की सोच है, जिस देश और जिस जिस प्रदेश की सड़कें मजबूत होती है वो देश और प्रदेश मजबूत होता है। और उसी को ध्यान में रखते हुए, उसी को ध्यान में रखते हुए, विधायकों की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए, बिना पार्टी पॉलिटिक्स को ध्यान बीच में लाते हुए, बिना पार्टी पॉलिटिक्स को बीच में लाते हुए, शब्दों को सुनो शर्मा जी,
माननीय सदस्य आसन से आसन से आप उधर नहीं इनवाइट मत करिए आप उनको।
हर विधानसभा में चाहे वो किसी भी विचारधारा के विधायक हो, नगर परिषद में 20 किलोमीटर, नगर निगम में 30 किलोमीटर, नगर पालिका में 10 किलोमीटर, हर विधानसभा में 5 करोड़ रुपए और हर जिले में तीन तीन सड़कें जो महत्वपूर्ण है, अधिकारियों से वहां के जनप्रतिनिधियों से पूछकर उसको इस बजट में लिया गया। मैं माननीय सभापति महोदय निवेदन करना चाहूंगा, मैं जिस विधानसभा से आता हूं उसी विधानसभा से पूर्व मेरे साथी सम्मान्य मदन जी दिलावर 18 साल से विधायक रहे हैं। राजेंद्र जी राठौड़ पीडब्ल्यूडी मंत्री थे, वसुंधरा जी मुख्यमंत्री थे और दिलावर जी दो बार मुख्यमंत्री रहे, <clears throat> मंत्री रहे। जिस सड़क से ये निकलते थे, जिस सड़क से प्रताप सिंह जी निकलते थे, जिस सड़क से वसुंधरा जी निकलते थे और जिस सड़क से उनका वसुंधरा जी का सुपुत्र सांसद दुष्यंत जी निकलते थे, वो सड़क एक एक फीट के गड्ढों से इन लोगों को गुजरना पड़ता था, लेकिन इन्होंने उस सड़क पर ध्यान नहीं दिया। जब राजस्थान के चुनाव 2008 में हुए और वहां की जनता ने मुझसे आशीर्वाद दिया और राजस्थान के लोकप्रिय मुख्यमंत्री ashok gehlot बने, मैंने उनसे एक ही बात की कि मुझे मेरे क्षेत्र में कुछ नहीं चाहिए, लेकिन ये जो सड़क जो 12 से इकलेरा जाती है, इस पर इतने गड्ढे हैं, मुख्यमंत्री का इलाका है, दो दो मंत्री रहे हैं, लेकिन उन्होंने इसके पेच वर्क नहीं किए, आप इसको स्वीकृत कीजिए। और उन्होंने पहले बजट में 122 करोड़ रुपए उस सड़क पर देखकर उसको आज इतना किया है कि इनको देखते हुए उस पर शर्म आती होगी कि वास्तव में हमने 18 साल राज करने के बाद उस पर क्या किया। मैं माननीय सभापति महोदय निवेदन करना चाहूंगा, मेरे विधानसभा क्षेत्र में केवल 3-4 इंपॉर्टेंट काम है, क्योंकि कोटा से हमारा इलाका मध्य प्रदेश से जुड़ा हुआ है और जो कोटा से सड़क चलती है, कोटा, बप्पा और कवाई, छबड़ा और धनावदा, वो अभी रिडकोर की सड़क है। अगर उसको स्टेट रिडकोर से एनएच में घोषित कर दिया जाए तो क्योंकि वहां पर दो बड़े बड़े प्लांट है, चाहे थर्मल की बात करो या अडानी की बात करो, उसके जो बलकर है, जो बड़े बड़े टैंकर है, वो उससे निकलते हैं और सड़क खराब हो जाती है। मैं माननीय मंत्री महोदय को एक और निवेदन करना चाहूंगा, क्योंकि हमारी हाड़ौती की जो मिट्टी है वो काली मिट्टी है, वहां पर जो सड़कों का निर्माण किया जाता है वो सड़कें दो या तीन साल में टूट जाती है। तो इसलिए वहां की जो मिट्टी की गुणवत्ता को ध्यान में रखते हुए इस प्रकार के एस्टीमेट बनाए जाए कि वो सड़कें कम से कम गारंटी पीरियड में चले। साथ ही मैं एक और निवेदन करना चाहूंगा, क्योंकि जब क्वालिटी को हम कंट्रोल करना चाहेंगे, क्वालिटी मेंटेन करना चाहेंगे, तो उसके लिए स्टाफ की अति आवश्यकता है। आज हर स्टाफ हर जगह एसी की पोस्ट भरी हुई है, एक्शन की पोस्ट भरी हुई है, लेकिन उसके नीचे काम करने वाला आईएन और जेएन की पोस्ट भरी हुई नहीं है। इसलिए मेरा माननीय मंत्री महोदय से निवेदन है, क्वालिटी को कंट्रोल करने के लिए इन पोस्टों को भरा जाए।
समाप्त करें।
साथ ही मेरा एक और निवेदन है माननीय मंत्री महोदय, क्योंकि मेरे विधानसभा क्षेत्र के बाद पास में मेरी छोटी बहन निर्मला जी का विधानसभा क्षेत्र है और दोनों के अटैचमेंट में एक छोटी दो किलोमीटर की सड़क है, क्योंकि यहाँ के लोग मेरे विधानसभा में आते हैं, मेरे विधानसभा के लोग वहां से जाते हैं। लेकिन बरसात के समय में जो पार्वती नदी और एक डैम जो किशनपुरा का बंदा है, वहां पर एक रपट की अति आवश्यकता है, ताकि लोग चाहे वो बरसात निकलने के बाद उससे आवागमन का संसाधन हो सके, क्योंकि वहाँ का माल मेरे यहाँ बेचने आते हैं, मेरे यहाँ का माल वहाँ बेचने जाते हैं, दूध वहाँ का मेरे यहाँ आता है, मेरे यहाँ का दूध वहाँ जाता है, तो ये आवागमन के लिए जो वहाँ पर लोगों को परेशानी आती है, इसलिए उस पुलिया का निर्माण किया जाए। आपने इस बजट घोषणा आज की इस मांग पर मुझे बोलने का मौका दिया। मैं माननीय मंत्री महोदय से यही निवेदन करना चाहूंगा कि जो आपने बजट घोषणा की है वो समय पर पूरी हो। इसी भावना के साथ जय हिंद, जय भारत।
श्री अर्जुन लाल जिनगर।
माननीय सभापति महोदय,
अर्जुन लाल जी एक मिनट। सभापति महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूं, एक मिनट।
माननीय।
सभापति महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूं कि सदन का समय अनुदान की मांग संख्या 21 सड़कें और पुल पर।